नमस्कार दोस्तों, आशा करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। आज की रेसिपी है Badam milk, जो बहुत हेल्दी होता है। तो सबसे पहले हमने 20 से 22 बादाम की गिरी पानी में भिगो दी हैं। 4 से 5 घंटे के लिए हम इन्हें भिगो के रखेंगे। जब बादाम अच्छे से भीग जाए तो हम इन्हें छील लेंगे और बादाम को छीलने के बाद जब हम इन्हें मिक्सी में पीसते हैं तो हम इसमें 8-10 पिस्ता और एक इलायची, थोड़ा सा दूध डाल के इसको पीस लेंगे। बादाम को हमें बिल्कुल बारीक पीसना है और इतने हम एक किलो दूध एक फ्राई पैन में लेके और उसको उबलने के लिए रख देंगे। इतने हमारा दूध उबल रहा है, इतने हम डेढ़ चम्मच कॉर्नफ्लोर या फिर हम अरारोट भी ले सकते हैं। इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा दूध लेके मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। लम्स नहीं रहने चाहिए इसमें, बिल्कुल भी गांठें नहीं रहनी चाहिए। आप अगर अरारोट या कॉर्नफ्लोर नहीं डालना चाहें तो आप इसमें जब हम दूध उबल जाएगा तो उसमें दो से तीन या चार चम्मच कस्टर्ड पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अब हमारा दूध उबल रहा है, इसमें हम दस बारह फूल केसर के डाल देंगे। केसर से बहुत अच्छा कलर भी आएगा और बहुत अच्छा फ्लेवर भी आएगा। आप कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी भी ऐड कर सकते हैं या येलो कलर का फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। मैंने कोई फूड कलर यूज़ नहीं किया, मैंने सिर्फ कलर के लिए और टेस्ट के लिए, फ्लेवर के लिए केसर को ही यूज़ किया है। अब इसमें हम जो हमने बादाम पीस लिया था उसको हम सारा मिक्सी के जार से अच्छे से निकाल लेंगे, क्योंकि मिक्सी के जार में जब हम पीसते हैं तो वो चारों तरफ चिपक जाता है, ऊपर ढक्कन पे भी होता है, तो थोड़ा सा दूध डाल के उसको शेक करके अच्छे से इसमें डाल लें। अब आप पूछेंगे दूध कौन सा लिया है? दूध मैंने इसमें फुल क्रीम लिया है। फुल क्रीम दूध क्योंकि थोड़ा गाढ़ा होता है। अब मैंने जो स्लरी बनाई थी कॉर्नफ्लोर की वो भी मैंने इसमें डाल दी है। आप इसकी जगह, मैंने आपको वहाँ भी बताया था, आप इसकी जगह कस्टर्ड पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। कस्टर्ड पाउडर आप तीन से चार चम्मच डाल दीजिए तो दूध में भी थिकनेस आ जाएगी और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आ जाएगा, जो भी आपका मन करे। और दूध को हमें ज़्यादा देर तक रझाना है, मतलब उबाल आने के बाद दस पंद्रह मिनट हम इसे और रझा लें। ये देखिए हमारा दूध में उबाल आ चुका है और हमें इसे कितना सुंदर कलर आ गया है दूध में, क्योंकि ये नेचुरल कलर है, मैंने इसमें कोई भी फेक कलर यूज़ नहीं किया है। आप चाहें हल्दी डाल सकते हैं, हल्दी कलर का भी काम देगी, वैसे भी एंटीबायोटिक होती है।
अब देखिए दूध को रजाते हुए पंद्रह बीस मिनट हो चुके हैं। दूध देखने में भी गाढ़ा लग रहा है। गैस को बंद कर दें।
अब हम दूध को ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद हम इसे फ्रीज में रख देंगे और उसके बाद हम इसको सर्व करते हैं। अगर आप ग्लास में सर्व कर रहे हैं तो आप इसे बादाम पिस्ते से थोड़ा सा डेकोरेट भी कर सकते हैं। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब।